अलो एब्रीवन गूड इवनिंग आप सभी को हमारा साम का नमस्कार और काव्या एन मम्मा ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है आई होप आप सब स्वस्थ होंगे सुरच्चित होंगे और अपने घर पर होंगे तो अभी आज पूरा दिन मेरा थोड़ा वेस्थ वेस्थ रहा तो इस इसलिए आज हमारे ब्लॉग जो है वो थोड़ा साम से स्टार्ट हो रहा है और बारिस इतनी ज़्यादा इधर हो रही है कि बारिस की वज़े से हमारे आप लाइट वाइट भी नहीं थी तो थोड़ा जानते हैं आपकी काम थोड़ा बढ़ जाता है तो अभी मैं ये अलवारी हमारा थोड़ा इधर का उधर हो रहा था क्योंकि बच्चे कई बार अपने हाथ से कपड़े ले ले लेते तो सारा अस्त वेस्त हो रहा था और सब सही भी होता ना तो सिवाय मेरा निकाल के सारा गिरा देता है बच्चा छोटा है तो थोड़ा इस तरह से हो जाता है तो वही मैं सोची कि चलो अभी मुझे टाइम मिल गया अभी लगबग बज रहे हैं वही पांच, पॉने पांच के करीब टाइम हो रहा मैंने का इस अलवारी को थोड़ा सही कर देते हैं अभी टाइम है और साथ में ब्लॉग स्टार्ट कर देते हैं आप लोग भी हमारे ब्लॉग का इंतजार कर रहे होंगे इसी वज़े से तो अभी मैं इन कपड़ों को थोड़ा रख दूंगी ठीक से कि जिस दिन यह द्यूटी पह उते न तो थोड़ा सा मुझे टाइम मिल जाता है कि मैं अपने जो एक्स्टरा के काम होते दिन कर पाती हूं कि जिस दिन घर पे हैं तो जानते थोड़ा बहुत टाइम बैठने में बात करने में ऐसे ही मतल ड़ाता है तो अभी मैं ये कपड़े घरी करूंगे उसके बाद फिर चाय का तो टाइम हो रहा है और चाय का मन भी कर रहा है तो मैं सुछ रहे हूं चलू फिर उसके बाद चाय बना लेती हूं और आपके साथ चाय पी लेते हैं तो देखिए हमारी आलमारी थोड़ी सेट हो गई है और ही हमारी डेलि पीयर के कपड़े हैं तक-टक सी हम remember हमती हम टेंशा है चला कर बता दो इसमें कॉन-कॉन बैठेगा ट्रेन में बते हैं बल्चे बच्चे बैठे बैठे बच्चे हैं इthiento that इतर देखो ममा तरफ देखो बहिए इतर देखो अब बोलो गुड इवनिंग अभी मैंने चाय चड़ा दी थी और चाय मेरी बन रही है मैंने कर तक तक आंगे की तयारी कर ले और आज मैं बनाने जा रही हूं आइस क्रीम तो आइस क्रीम के लिए मैंने ये आम लिया है और ये बदाम आम है जिसमें रेसे नहीं होते हैं तो मैं उसी को यूज करूंगी और इसमें बिना रेसे का याम आपको यह भी ले सकते हैं मैंने तो ये बदाम आम लिया है और मैंने इसको कट तर के रख लिया है अब मैं इसके चाय पीओंगी पहले उसके बाद ही मैं बनाऊंगी और इधर बैठे हम सब लोग चाय नास्ता कर रहे हैं और बच्चों को मैंने दूद दे दिया है माने रखो दंदानी खालो ज़ाजी कालो निए खालो प्रिक्षादी हो तो अ कर देखे उसे ँच्छा लगए तका अगल व्भाटी अगल भूट अट्य व्यूच्छ्य नास्ता कि ने जया है प्रील गताए तुपलाए तुछ कहाना व्यूच्छ करें किसी जा कि अपिछें शिकी जा करड़ को पिचे एक पिचे एकक मैं भीज... मह और दोड़ा हुम्ण नदर आप आप इस काने के चाने के चाने हाथ में काव्या इन मम्मा ब्लॉक में आप सभी का स्वागत है आई होप आप सब स्वस्त होंगे सुरचित होंगे और अपने घर पर होंगे देखिए देखिए इसको कैसे घुसा जा रहा है बेटा देख लिया सब लोगों ने आपका देख लिया बस सब लोग कह रहे हैं बहुत अच्छा है सिवाय का खिलोना पुछो कैसा है पुछो मेरा खिलोना अच्छा है पुछो हाँ हाँ कैसो मैं अच्छा लग रहा हूं आप देख रहे हैं सिवाय ने आज शर्ट पहनी और यह कोरोना के चलते ना सारे कपड़े बच्चों के रखे हुए और सारे कपड़े छोटे हो जा रहे हैं तो मैंने का निकाल के पैनाई दूँ और वैसे भी बारीस हो रही है इस वज़े से बेटा बात करने तो ना प्लीज देख लिया ना बस अब खेलो तुम खेलो तुम खेलो तुम खेलो तुम खेलो तो वही मैं कह रही थी कि सारे कपड़े मतलब अंदर रख रखे उसमें अलवारी में रखे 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 सारे खेलोने मुह से निकल रहा क्योंकि यह खेल रहा ना तो वही मुह से निकल रह लगवाई मैं बता रही थी कि सारे कप्टे रखे रखे अलवारी में सब छोटे हो रहे हैं कि अब नेरी बेटियों के इसके बेटे के सारे तो मैंने का इसके कपड़े कम से कम यह की निकाल दें कुछ तो यह घर में पहनेगा चोटे हो जाएंगे तो कोई मतलम नहीं है किसी को देने ही पड़ेंगे तो और दूसरी बात ही है कि पहनाना तो अभी इसलिए जरूरी कि यह टाइम जो होता है तो मच्छरों से बचेंगे हमारे बच्चे दूसरा कि जैसे अभी क्या होता है ना इस ताइम पर बारिस होती है उसके आदम लोग कूला रेशी पंखे फिर ओन करके एकदम उमस होती है अंदर अंदर फिर बारिस होती है इसे मतलब मौसम में उतार चड़ा होता रहता है ना उससे क्या होता है कि बच्चे एकदम गर्मी लगी फैन ओन किया एसी ओन किया फिर वह मतलब ऐसे थंडा पानी पी लिया और बारिस होई थंडा गरम हो के बच्चे और वीमार हो जाते तो इस समय अगर आफ फुल बाज लेते हैं और रात बर बच्चे क्या है आप उनको उड़ा भी दो चार छे बार उनको ढग दो चादर से या ब्लेंकेट से फिर भी वह हटाई देते खुले ही पाए जाते हैं सुबा तो इसे अच्छा है कि हम उन्हें फुल कपड़े बनाएं तो अराम से अगर इसी में सो भी रहे तो उनको ठंडा नहीं लगेगा और विमान मैं तो ऐसे करती हूं और आप कैसे करते हैं आप हमें कमेंड में ज़रूर रताएगा तो यही है आज सुबा से मैं आपको बताऊं सुबा से ब्लॉक स्टार्ट करने का टाइम ही नहीं मिला रिजन गया था ना कल रात मे गए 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 सुबा आई है एप्रॉक्स बारा बारा से उपर ही था टाइम मैं एक्जेट टाइम नहीं देखा काम की वज़े से और हमारे गर में पानी नहीं था फिर बहुत परिशानी हो लेकिन थोड़ा बग था तो काम चल गया कोई ऐसा इससू नहीं था लेकिन ह आई है कि कपड़े वगरा जो डेली हम सु धूलते हैं वो सारे नहीं धूल पाया उनको हम लोगों उठा उठा के रग जैसी कहते हैं जैसी स्तिती वैसे हमें घुजरना पड़ता है तो कपड़े रग दिये तो सारे कपड़े वगरा मैंने अभी तीन से चार बजे मैंने ध परमी लगती है रात में अंदर कुछ कूलर रेसी चल जाया तो अच्छा से नहीं राट में आज सोई नहीं मतला परिशान सा थोड़ा रही और जब राट में अगर आपकी हो हमारी किसी की भी हो राट में नीन पूरी ना हो पूरा दिन ऐसे लगता है कि हम मतला बीमार बीम किसी भी काम में हो जरूरी नहीं ब्लॉग स्टार्ट करना है कोई भी काम हो अगर हमने पंचूल्टी से उसको डिसिप्लेन के साथ नहीं किया तो फिर मदा नहीं आता है पिर कहते नहीं है जितना डालेंगे उतना ही हमें मिलेगा वह एज़टी सेम वही बात होती है कहते न हम अब किसी भी काम में अगर हम सुबह जल्दी नहीं उठते में पंचूल्टी बहुत जरूरी है बस एट उजटी इतना समयो कोई भी काम है अगर हम टाइम से खाना नहीं बनाएंगे तो रूटीन बिगड़ता है टाइम से हम नहीं मतलब कहीं जाना है ऑफिस या जो भी बवकिंगभुमेन या जो भी तो विंद्य जाघर हमारे जीवन में अगर हमारे दिन चर्रया में अगर नियम नहीं थे किसी भी चीज़ का कई भी हम सो रहे हैं कभी भी आ था कभी था रहें कभी बीपिर चलता है यका बब हुशा है ना 15 दिन मतलब पहले हमें एनरजी पुरुवा काम करते हैं मंडे टू शर्ट अडे लेकिन आप देखें न संडे एक हमें मिलता संडे हमें भगबार ने भी दिया है कि इसमें आप रिलेक्स करो आराम से उठो और अपनी लाइफ इंज्याए करो मतलब फूर प्रॉब्लम चाय के साथ ही मैंने का आप से थोड़ी दिर बात कर लें आप कहेंगे बस वही रोज चाय रोज चाय तो नहीं चाय तो पीएंगे ही साथ मैं अच्छी सी स्पेशल डीज बनाने वाली हूं जो कि मैं मान के चलिए मेरे बच्चे कम से कम वन बीक से चिला रहे हो कि मम्मी बन लेकिन मैं बना नहीं पा रहे थी कुछ संगुछ ऐसा हो जा रहा था दूसरी बात कभी होता ना सब्जियां यह पड़ी वह पड़ी तो चलो यह बना ले वह बले ऐसे कर गया आलस हो रहा था और कुछ भी नहीं अब कल है ब्रत तो मैंने का चलो आज बना ले और कल खाएं आज बना लेकिन का लिए बना लेकिन कर दो तो आप चला जाएगा ममी मैंगो आइस क्रीम बना वाचों फिर हम आप क्यों इतना सब कुछ पूरे दिन जद्धो जहाद करतें अपने सिर्फ बच्चों के लिए तो मैंने जाने तो बच्चे मेरे बोलना है तो एक बार बना ह लेते वैसे मैंने दो तीन बार सीजन में बनाई और हम लोगों ने खाई अभी क्योंकि मार्केट का कोई सहारा नहीं हो मार्केट का में खाना भी नहीं चीज़ें इस तरह का मदब इग्नोर करें तो अच्छा है बाकी इंसान मजबुरी में फस जाता तो फिर तो खाना ही जग नहीं पढ़ता है तो चलिए अभी बने रहेए वीडियो में और यहाँ वीडियो का फुल उर्च करिए प्लिस आपको हमारे वीडियो में कैसा लगता है आप अच्छा लगता है तो आप उसको पूरस फूल वाज़् करिए और साथ में सुर्षे और लिक टीया कर दिय तो जैसे वहां से घंटी बजने की आवाज आती ना तो मैं तुरन्त पूजा कर लेती हूं चीनी ना चीनी डालेगी चीनी कवाज शोच भी एक है न कोई आएस न दूद्ध कुछ भीए और इसको अच्ज़ा से मै ऊच्छी आप पीछने के बाद और यह और यह मैंने फ्रेस क्रीम ली Kend origin मैंने दूद की निकाली थी अपने घर के जो दूद आता है उससे निकाली है आप चाहे तो दूसरी क्रीम भी डाल सकते हैं और मैंने क्रीम को डाल के अब इसको थोड़ा सा और चलाना है बहुत जादा नहीं चलाना है क्योंकि फिर उससे मख़न निकलाएगा तो इस तरह से अब जो हमारा पैन है ना मतलब यह ढोकले का जो पैन है इसी में हम इसको डाल के आइस क्रीम को सेट कर देंगे और उस हिलाए लाके थोड़ा सा इस तरह से हिलाएंगे और इस अच्छी घासी एकदम अपने आज आएगी बराबर और उसके बाद हमारे पास है चेरी तो मैं आ प्रत को रिस्क में डालेंगे तो हम इसको नहीं खाएंगे तो उसके बाद इसमें मैं डाल दी चेरी तो देखे किता सुंदर कलर आ रहा है उसके अद मैं यह बता रहे थी कि यह जो बॉक्स है एयर टाइट कंटेनर उसमें भी हम आईस क्रीम को बना सकते हैं मैंने पहले उ उसमें बरफ जैसे टुकड़े मतलब जम जाएंगे तो वह ठीक नहीं लगेगी आईस क्रीम में अब मैं इसको रख देती हूं फ्रीज में तो फ्रीज में रख दूंगी उसको मुझे बनाना है खाना क्योंकि यह अभी आने वाले थोड़ी दिर में आदे गंटे का बाद ह तो मुझे जल्दी से फिर खाना बनाना है तो अभी मैं थोड़ा सा मैंने सुबा मौनिंग में मौनिंग में बनाया था मैंने वो जो इसको आप देख रहे होंगे पिक्चर में यह इसको बोलते हैं रमाज बोलते हैं हमारे आगरा साइड में लेकिन आपके तरब क्या बोल प्यास टमातर भुन गए बद हल्दी पाउडर मिर्ची पाउडर कर अधन्या सबस्केए चिजए बेसिक जो मसाले वह चूछे हमारा है थियोह 145MA प्रिमाटे पक जाए एक दू चेकर मारत यह पर तो स्विट्द तो अभी नोने आटा पिसा के लाके रख दिया था तो मैंने का इसको भर ले दी हूँ सुबह से आज में टाइम नहीं मिला था मैंने अभी खाना भी साथ में बंजता जाएगा और साथ में कीचन के अधर काम भी होते जाएंगे और देखने आप सिवाय फ्रीज के डॉल में लीचे जिसमें प्याज तमाटर नहीं प्याज आलू बगरा रखते तो सिवाय मेरा प्याज चीलने में जुटा हुआ है वह अपनों बैटके प्याज चील रहा है बराबर लेकिन यह की डिस्टरब नहीं कर रहा मुझे तो अभी मैंने इसमें यह डाल दी है और इसमें थो बनाते हैं और साम को भी हम चावल दातर इग्नोर ही करते हैं लेकिन कभी-कभी अगर मन किया दिन में नहीं खाया तो फिर बना लेते हैं अब उसी साथ में लगा ले रही हूं आटा क्योंकि यह आ रहे हैं तो जल्दी-जल्दी सारा काम फिट करके रख दो और फिर अपना जल्दी से इनको निकाल दूँ क्योंकि उसके बाद फिर बैट बैट जाओ तो फिर और ज्यादा आलस हो जाता है तो बस यह बरतन में जल्दी से दोले रही थी उसके आद मुझे सिर्फ रोटी बनानी है और बस गैसरे साप करके और जो बरतन रात के वह दुलने हैं क्यों सब्जी भी मेरी देखे रेडी हो गई है अब मैंने इसमें डाल दिया है धनिया पती और सब्जी देख रहे हैं किता सुंदर कलर आ रहा है और पता है आपको बाद में हम लोगों ने खाया था न बताया कि इसको साथ चोली बोलते हैं पता नहीं लेकिन इस तरह अना आज हमें खाने जाई है इसलिए हमें इसकी सब्जी बनाई है और आप भी बनाई है और इसी तरह और हाँ जो आइस की मनी ना तो वह आपको कल खाने को मिलेगी क्योंब अभी तो जमाई गई है उसके बाद हम उसको डालेंगे मतलब निकालेंगे तब अगले वीडियो में आपको आइस क्रीम करें मिलेगी क्योंकि अभी तो बनी है सिर्फ फ्रीजर में पहुंची है उसके बाद मिलेगी तो आप हमारे साथ खाये इसी तरह हमारे वीडियो को इंज्वाए करते रहिए और हा जल्दी खाले ते नौ बच रहा है अब जल्दी खा पी के आराम से हो गया बस क्योंकि जल्दी तो उतना ही अपने आपको भी अच्छा लगता तो चलिए मैं इनको खाना दे देती हूं तब तक के लिए बाइग बूड़ नाइट